मैंने कहा किस यार ये लोक तंत्र है तुम कौन होते हो बेटे को राजगादी दे तुम राजा मारा जाओ क्या क्या तुम राजा मारा जाओ क्या अरे तेलेंगा कि जनता ताहि करेगी किसको बिठाना है किसको नहीं बिठाना है बाज वो दिन आखरी था उसके बाद एक बार भी वो मेरे से आँखे नहीं मिला पा रहे हैं मेरा पढ़्चाया भी देखने की इमत नहीं बची उनकी आप देखा अभी मैं सरकारी कारकम करके आया कोई प्रस्टाचारी मेरे बगल में बैट करके मेरा ताप सहन नहीं कर सकता है इसलिए भाग रहे हैं मेरे परिवार जनो कॉंग्रेस ने अब एक नई बात चुरू की है यह तो मैंने केसियार का पुरान बताया अब कॉंग्रेस ने सत्ता भूख के लिए सत्ता हत्याने के लिए एक नई भाषा बोलना शुरू किया है नई बाते बोलना शुरू किया है आजकल क्या कह रहे हैं जितनी आबादी उतना हक मैं जड़ा पूछना चाहता हूँ कि जिनों ने उनको वाग के लिख करके दिया है उसने सोचा है क्या जब तुम कह रहे हो तो कॉंग्रेस की मुलभूत नित्यों पर ही सवाल करा कर रहे हो जब आप कहते हो जितनी आबादी उतना हक इसका मटलब यह हुआ कि अब कॉंग्रेस गोषना करे क्या आप अल्प संखेकों के विरोधी है क्या कॉंग्रेस पस्ट करे आप दक्षिन भारत के विरोधी है क्या मैं सिद्ध करता हूँ उनकी ये नई सोच दक्षिन भारत के साथ को रहन्याय करने वाली सोच है ये नई सोच माइनोरिटी के पीट में भी चुरा भूंकने वाली सोच है आजकल देश में अगले डी लिमिटेशन की चर्चा हो रही है आपको मालू मनें 25 साल के बाद पार्लामेंट की सीटे कितनी होगी कौन सी क्या होगी इसका निर्णे जुडिसरी करती है और उसके कारण जहां जन संग्या कम है उसकी सीटे कम हो जाती है जहां जन संग्या जादा है उनकी सीटे बढ़ जाती है अब हमारे दक्षिन भारत के सभी रोजजन है जन संग्या वृद्धी को रोकने में बहुत बढ़ी देश की मदद की है अब कॉंग्रेस का नारा ऐसा है कि जिसकी जितनी आबादी उतना उसका हाग इसका मतलब आप कॉंग्रेस दक्षिन भारत के सउसस सदस्यों की संख्या कम करने का नाटक करने जा रही है खेल खेलने जा रही है क्या दक्षिन भारत इसको स्विकार करेगा क्या दक्षिन भारत कॉंग्रेज की चाल को स्विकार करेगा क्या दक्षिन भारत कॉंग्रेज को माप करेगा इसी विपसे पर मैं कॉंग्रेज के नेताओं को साप करता हूँ बेश को मुरख मत बनाओ पस्ट करो क्या कारण है दक्षिन भारत के राज्यों को अन्याय करने के खेल खेले जा रहे हैं और इंडी गड़ बंदन के दूसरे दलों से भी मैं कहूंगा हिम्मत है तो जरा कॉंग्रेस से पूछिए कि वो किस रास्ते पर जा रही है मैं दूसरा सवाल पूछता हूँ जो कहते हैं जितनी आबादी उतना हग मैं कॉंग्रेस को सवाल पूछता हूँ साउट के अंदर खास करके तमिल नाडू में मंदीरों पर सरकार का हग है सरकार ने कबजा कर लिया है मंदीरों की संपत्ति को सरकारी मिली भगत में हड़प किया जा रहा है मंदीरों को तो लूटा जा रहा है मंदीरों को तो कबजा किया गया है लेकिन माइनोरिटी के पूजा स्थल को हाथ नहीं लगाते हैं सरकार के नियंत्रण में नहीं लेते हैं अब कॉंग्रेस ने जो नारा दिया है कॉंग्रेस ने कहा है कि जितनी आबादी उतना हग अगर यही आपका मंत्र है यही आपका सिद्दांध है तो क्या माइनोरिटी के जितने पूजा स्थल है उनको ये दक्षिड के आपके सारे साथी जबत करेंगे क्या उनका कबजा करेंगे क्या उनकी प्रॉपर्टी को लोगों के काम में लाएंगे क्या नहीं लाएंगे मैं दूसरे सवार पूछता हूँ कॉंग्रेस को ये जो नारा देते हैं तो क्या कॉंग्रेस और उसके साथ ही खास करके तमिल नाड़ो क्या वो वहाँ हिंदू मंदिरों को जो कबजा किया जा रहा है हस्तफे किया जा रहा है दक्षिन के दिख्तम राज्जों में ही खेल चला है जब आप कहते हैं जितनी आबादी उतना हग तो क्या ये हग हिंदूओं को आप वापिस देंगे क्या जबाब दीजिए ये चूठी बाते मत करिये लोगों को प्रमिस करने का खेल खेलना बंद कर दीजिए कॉंग्रेस को इंडी एलाइस को इस बारे में भी अपना स्टेंड साप करना चाहिए कॉंग्रेस के साथ ही जो तमिल लडु में राज करते हैं जो केरल में राज करते हैं जो तिलंगना में राज करते हैं जो करनाटका में राज करते है ये सारे साथियों को कॉंग्रेस से ब्याद जबाब देना पड़ेगा साथियों आज देश में सबसे बड़ी जरुवत मान सबसे बड़ी जरुवत मान जिनको डगर डगर पर मदद की जरुवत है वो कौन है हमारे देश के गरीब परिवार है